Oxford AstraZeneca vaccine के ट्रायल के बाद बेहद सकारात्मक नतीजों की खबरें आई। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में टीका कार्यक्रम के लिए oxford विश्वविद्यालय ने एक महिला वैज्ञानिक के नेतृत्व में शोध किए, जिन्हें अब तक कामयाब माना जा रहा है। sarah gilbert, जी हां, यही उस महिला वैज्ञानिक का नाम है जिसकी बदौलत अब यूके और दुनिया को covid-19 vaccine मिलने की पूरी उम्मीद मिली है। एक समय विज्ञान का क्षेत्र छोड़ने का मन बना चुकी सारा के बारे में जानने के लिए बहुत कुछ खास है। पिछले ही दिनों बीबीसी ने साल 2020 की 100 प्रभावशाली महिलाओं की सूची जारी की थी और इसमें भी सारा का शुमार था। सारा vaccine रिसर्च को लेकर पिछले कई महीनों से चर्चा में रही है। अब जबकि ट्रायलों के बाद vaccine का असर 90% तक होने की खबर आई है, तब सारा के योगदान को नवाजा जा रहा है। जानिए सारा की कहानी और उनके जीवन के दिलचस्प मोड़। जब सारा एंगिला यूनिवर्सिटी में बायोलॉजी साइंस की पढ़ाई कर रही थी, तब उनके मन में कई क्षेत्रों का अनुभव और विचारों को हासिल करने की इच्छा थी। लेकिन जब उन्होंने हल यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट की पढ़ाई की तो उन्हें बहुत समय एक ही विषय पर फोकस करना पड़ा। यह उनके मन के खिलाफ बात थी। उसी वक्त सारा ने विज्ञान के क्षेत्र को अलविदा कहने तक का मन बना लिया था। जी हाँ, इसी साल बीबीसी के रेडियो 4 के एक कार्यक्रम में सारा ने बताया था, विज्ञान से पीछा छुड़ाने का मन बनाने के बाद उन्होंने फिर सोचा और तय किया कि खुद को एक और मौका देना चाहिए, क्योंकि उन्हें उस वक्त कुछ कमाई की जरूरत भी थी। अगर सारा ने यह निर्णय न लिया होता तो आज वे उस vaccine विकास के काम को अंजाम न दे पाती, जिसे ट्रायल के बाद 70 से 90% तक असरदार माना जा रहा है। इस खबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही Corona Vaccine से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले।